इंदौर के आजाद नगर इलाके में उस वक्त सनसनी फैल गई जब देर शाम एक महिला की अधजली हुई लाश बंद कमरे में मिली। बता दें कि एक दिन पहले ही उसने और उसके पति ने कमरा किराए पर लिया था। वही घटना के बाद से ही पति फरार चल रहा था। पुलिस की आशंका थी कि पति ने पत्नी की हत्या कर लाश को जलाने की कोशिश की और फरार हो गया।
आजाद नगर थाना प्रभारी इंद्रेश त्रिपाठी के अनुसार घटना आलोक नगर की है, जहाँ वीरेंद्र उर्फ भूरा सिंह बघेल के मकान में दो दिन पहले एक दंपत्ति ने किराए से लिया था। दस्तावेज एक दिन बाद देने को कहा, जब कल शाम तक दंपत्ति का कमरा नहीं खुला तो पड़ोसियों ने मालिक को सूचना दी। वीरेंद्र ने पुलिस को खबर की, पुलिस मौके पर पहुँची और दरवाजा खोला तो अंदर बिस्तर पर महिला की अधजली लाश मिली। पुलिस को वहीं से एक आधार कार्ड मिला है, जिससे महिला की पहचान ज्योति पति विजय नायक के रूप में हुई है। जानकारी के मुताबिक विजय और ज्योति के चार बच्चे होने की बात सामने आई है। वहीं विजय की ये दूसरी पत्नी थी, पहली पत्नी पचोर में रहती है।
कल सूचना दी थी एक वीरेंद्र पिता भूरा सिंह बघेल हैं, जो मकान मालिक है आलोक नगर में। इन्होंने बताया कि इन्होंने गुरुवार को 18 तारीख को दो व्यक्तियों को, एक महिला एक पुरुष को अपना रूम किराए से दिया था और उन्होंने बोला डॉक्यूमेंट वगैरह हम शनिवार को सबमिट कर देंगे, पैसे वगैरह। चूँकि वो वहाँ पर ऐसे ही लोअर कैटेगरी के लोग रहते हैं, मजदूर लेबर जो है उस टाइप के, तो तीन चार किराएदार और हैं। जब कल इन्होंने देखा कि वो दिन भर कोई दिखा नहीं और किराएदारों ने बोला कि दरवाज़ा बंद है, खुला नहीं है, कोई निकला नहीं है बाहर, तो इन्होंने पाँच बजे करीब जाके देखा तो एक महिला की लाश अध जली हुई पड़ी मिली कमरे में, जिसका कि चेहरा, हाथ, पेट जला हुआ आया था और इसका जो पति है वो घर में नहीं था, वो रूम में। फिर किसी ने किराएदार ने बताया है कि वो सुबह छः बजे करीब उसने बोला मेरा गेट खोल दो, मैं जाना है, और छः साढ़े छः बजे करीब सुबह घर से निकला है। कमरे में चाय वगैरह बनी हुई है सुबह की, ऐसा लग रहा है कि कोई जो भी घटना हुई है इस सुबह के आसपास होना चाहिए, कल यानी बीस तारीख को अर्ली मॉर्निंग। तो जिसमें शव को भी पीएम हेतु भेजा गया है। अब उसमें डॉक्टर साहब राय लेंगे कि इसके मृत्यु का कारण क्या है। और पति विजय नायक है और महिला उसकी पत्नी है जो ज्योति नायक, चौहान भी लिखते हैं लोग। ये पहले कहीं राजनगर में किराए से रहते थे, मूलतः रहने वाले ये राजगढ़ जिले के हैं। वो ड्राइवर है विजय, उसका फ़ोन ही बंद आ रहा है। तो जब पीएम के बाद इसमें खुलासा होगा मौत का कारण क्या है, उसका अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
महिला हाउस वाइफ थी या कुछ काम
महिला भी अपना मजदूरी करती थी, गरीब लोग हैं।
कोई कुछ बच्चे अच्छे
इस महिला के चार बच्चे हैं और ये मालूम पड़ा है कि इस विजय की ये दूसरी पत्नी है, पहली पत्नी वहाँ पचोर क्षेत्र में रहती है।
क्या लगता है सर क्या पति?
अभी मामला थोड़ा संदिग्ध तो लग रहा है कि जिस अवस्था में जली हुई पड़ी है महिला, तो सामान्य परिस्थिति नहीं लग रही है वो। अब इसके जब पोस्टमार्टम होगा तो पूरा मालूम पड़ेगा इसमें क्या है।
इंदौर से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट।